Hi folks, welcome to Gummy Kirti channel. कैसे हैं आप सब लोग? अगर आप टीसीएस में जॉब करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है, क्योंकि यहाँ पे मैं आपको बताने वाली हूँ टीसीएस के एक प्रोग्राम के बारे में। ये है TCS MBA hiring program. यहाँ पे बहुत सारे कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं, फ्रेशर्स अप्लाई कर सकते हैं, एक्सपीरियंस अप्लाई कर सकते हैं और यहाँ पे जो भी रिक्वायरमेंट्स हैं मैं वो सब आपको क्लियर करने वाली हूँ। मैं ये भी क्लियर करने वाली हूँ कि अप्लाई कैसे करना है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब मैं स्टार्ट करती हूँ कि TCS MBA hiring में कौन अप्लाई कर सकता है। TCS MBA hiring में अगर आपकी एज 18 ईयर्स से अबव है, मैक्सिमम 28 ईयर्स है, तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। ये एज बार यहाँ पे दे रखा है। जिस कोर्स के स्टूडेंट यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं वो है M B A, M M S, P G D B A, P G D M, marketing, finance, operation, supply chain management, information technology, general management, business analytics and project management वाले यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपने ग्रेजुएशन करी है एंड एम बी ए अगर आपने नहीं की तो आप इस प्रोग्राम में अप्लाई नहीं कर सकते। आप दूसरे जो टीसीएस के प्रोग्राम आते रहते हैं, हायरिंग प्रोग्राम आते रहते हैं, आप वहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। I will update you अगर ऐसा कोई प्रोग्राम जैसे ही आता है, ठीक है। बैकग्राउंड आपका बी टेक बी ई बैकग्राउंड होना चाहिए एम बी ए से पहले, ठीक है। यहाँ पे 2020, 2021 and 2022 pass out students हैं वो यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। इस ईयर अगर आप पास आउट हो रहे हो तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। लास्ट सेमेस्टर चल रहा है आपका, कोई बात नहीं, आप अप्लाई कर दो, ठीक है। इंटरव्यू में आप क्लियर कर सकते हो कि you are in your last semester and you will be getting passed out in 2022 July और एनी मंथ, जिस मंथ में भी आप हो रहे हो, ठीक है। वर्क एक्सपीरियंस, अगर आपके पास वर्क एक्सपीरियंस है वो आपका प्लस पॉइंट हो गया, यहाँ पे नेसेसिटी नहीं है, ठीक है। अगर आप फ्रेशर हो तो भी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। बैकलॉग्स, बैकलॉग्स नहीं होने चाहिए, ठीक है। Extended education, student should not have any extended education, ठीक है। यहाँ पे एजुकेशन गैप मैक्सिमम 2 इयर्स का एजुकेशन गैप यहाँ पे चल सकता है। अगर 2 इयर्स से ज़्यादा है तो आप यहाँ पे सिलेक्ट नहीं होगे, ठीक है। और टेस्ट डिटेल्स यहाँ पे मैं आपको एक बार क्लियर कर देती हूँ। यहाँ पे 47 क्वेश्चंस आएंगे, 90 मिनट्स का ये टेस्ट होगा। उसके 3 पार्ट्स हैं, verbal aptitude, quantitative and business aptitude, ठीक है। आप जब ऑनलाइन सर्च करोगे आपको क्वेश्चंस मिल जाएंगे, आप क्वेश्चंस रिवाइज कर सकते हो, प्रैक्टिस कर सकते हो, ताकि आप ऑलरेडी प्रिपेयर्ड रहो, ठीक है। अब अप्लाई कैसे करना है, ये जो लिंक है मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया अप्लाई करने का, वहाँ पे आपको रजिस्टर नाउ का ऑप्शन दिखेगा एंड सारा आप पढ़ सकते हो इस प्रोग्राम के बारे में। जब रजिस्टर नाउ पे आप क्लिक करोगे तो रजिस्टर नाउ पे क्लिक करने के बाद आपको रजिस्टर नाउ ग्रीन बटन पे क्लिक करना है। उसके बाद आप आईटी और आपको आईटी या बीपीएस में से सिलेक्ट करना है और जिस भी डिपार्टमेंट में आप जाना चाहते हैं बीपीएस, तो आप वहाँ पे जाओ और वहाँ पे आपको अपना ये फॉर्म भरना है, जहाँ पे आपको अपना name, date of birth, gender, email ID, mobile number, institute name, qualification सारा यहाँ पे भरना है एंड सबमिट करनी है अपनी एप्लीकेशन। जैसे ही आपकी एप्लीकेशन यहाँ पे सबमिट होती है, आपको कांटेक्ट किया जाएगा अगर आप सिलेक्ट होते हो। एचआर की तरफ से आपको कांटेक्ट आ जाएगा, आपको टेस्ट लिंक आ जाएगा, ठीक है, डायरेक्टली। और ईमेल पे आप एक्टिव रहना, जो भी ईमेल आईडी आप यहाँ पे डालोगे, ठीक है, वो ईमेल आईडी आप देखते रहना, चेक करते रहना, ताकि अगर एचआर की तरफ से कोई भी टेस्ट लिंक आया है तो आप वो एक्सपायर ना हो जाए वो लिंक, ठीक है। इसलिए आपको बहुत ज़रूरी है अपनी ईमेल पे अपडेटेड रहने के लिए। तो ये था TCS MBA hiring। अब मैं दूसरी वीडियो लाऊंगी जल्दी ही, जहाँ पे मैं आपको बताऊंगी कि TCS jobs कैसे फाइंड करें इन अ ईजी मैनर, ठीक है। तो स्टे ट्यून, उस वीडियो का अगर आपको देखना है तो सब्सक्राइब कर सकते हो एंड नोटिफिकेशन पे भी क्लिक कर सकते हो ताकि आपको नोटिफिकेशन आ जाए जैसे मेरी कोई न्यू वीडियो आती है। एंड मैं शॉर्ट्स भी बना रही हूँ जहाँ पे मैं short short news, corporate news आपको दे रही हूँ। जैसे अभी मैंने एलन मस्क की एक न्यूज़ बताई है, वाइट हैट जूनियर की एक न्यूज़ बताई है। तो अगर आपको वो पसंद आए तो एक बार मेरे कम्युनिटी चैनल पे ज़रूर बताना कि वो सही है कि नहीं सही है, आपको अच्छा लग रहा है कि नहीं अच्छा लग रहा। Thank you so much. अगर आपने सब्सक्राइब किया है तो थैंक यू सो मच, नहीं किया तो आप अभी भी कर सकते हो, देर नहीं हुई है। So till my next video, bye folks.